नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों, आज हम आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो अभी जारी हुई है नोटिफिकेशन, यानी कि विज्ञापन अभी जो आपका आया है RO/ARO समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी का, उसके बारे में पूरी डिटेल बात बताएँगे, यानी उसकी पूरी JOB PROFILE के बारे में बात करेंगे कि उसमें सैलरी कितनी होगी, प्रमोशन कैसे होगा और जॉब में ग्रोथ कैसे होगी आपकी। देखिए दोस्तों, जब हम किसी भी एग्ज़ाम की या परीक्षा की तैयारी करते हैं तो उसके बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि जब आप उस विभाग को ज्वाइन करें उस समय फिर आपको ये ना लगे कि हमें इस चीज़ के बारे में पता ही नहीं था और हमने इस नौकरी को ज्वाइन कर लिया है। वैसे तो जो लोग अगर रोज, रोज़गार में हैं, यानी जो जॉब कर रहे हैं, उनके लिए भी बहुत बेहतरीन नौकरी है, और जो नहीं कर रहे हैं मतलब उनके लिए तो अच्छी है ही। क्यों अच्छी है, किस तरीके से अच्छी है, इस बारे में हम पूरी बातें बताएँगे कि किस किस वजह से ये नौकरी आपकी बाकी सब नौकरियों से हट कर है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने सैलरी रखा है। क्यों? क्योंकि जब भी आप हम नौकरी या जॉब क्यों पाना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपनी अर्निंग के लिए, यानी कि हम अपना इंडिपेंडेंट हो जाएं, खुद से कमाएं। अगर हम अभी पेरेंट्स पे डिपेंडेंट हैं या फिर हम कोई भी इंसान जो जॉब करना चाहता है या बिजनेस करना चाहता है, वो सिर्फ इसीलिए कि अर्न करे, पैसे कमाए। तो हम पहले बात कर लेते हैं सैलरी की। तो देखिए सैलरी तो इसकी बहुत अच्छी है, इसमें तो कोई डाउट नहीं रखना है हमें, क्योंकि नाम ही है आपका समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी। तो आरओ की जो है वो आप देख रहे होंगे सैलरी स्ट्रक्चर, मैंने पूरा टेबल बना के आपको दिया हुआ है। पे लेवल 8 है इसका। पे स्केल आपकी 47,600 से 1,51,100 है। ग्रेड पे आपकी 4800 4800 है। बेसिक सैलरी आपकी 47,600 है और मैक्सिमम सैलरी आपकी 1,51,100 है। तो ये दोस्तों आपकी आरओ का स्ट्रक्चर है, ठीक है। आरओ और ARO में सैलरी में थोड़ा सा ही अंतर है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। और आपको ये भी पता चल जाएगा कि आप आरओ से सॉरी ARO से आरओ कितने दिन में बन जाएंगे, ये मैं आपको अभी आगे बताऊंगी, क्योंकि जो आपकी पोस्ट निकली है आरओ के लिए निकली अलग है और ARO के लिए अलग है। आ, तो आपको जो भरना भी होगा वो अलग-अलग दोनों की पोस्ट के लिए अप्लाई करने को बोला गया है। बाकी आप एक बार डिटेल नोटिफिकेशन एक बार चेक कर लीजिएगा, अदरवाइज़ वो आपको दूसरे उसमें हम बताएंगे, दूसरे चैनल दूसरे वीडियो में। इसमें सिर्फ ये बताना है आपको कि क्या स्ट्रक्चर है, ठीक है, जॉब का क्या स्ट्रक्चर है, जॉब का क्या प्रोफाइल है आपका, ठीक। तो ये आरओ का सैलरी स्ट्रक्चर है। ARO का सैलरी स्ट्रक्चर आप देख रहे होंगे, पे लेवल यहाँ पे 7 है, वहाँ पे पे लेवल 8 थी, यहाँ पे 7 है। स्केल आपकी यहाँ पे पे स्केल 44,900 से 1,42,400 है। ग्रेड पे यहाँ 4600 है। देखिए वहाँ पे ग्रेड पे 4800 थी आरओ की, ARO की आपकी 4600 है। बेसिक सैलरी 44,900 से 900 है आपकी और मैक्सिमम सैलरी 1,42,400 है, ठीक है दोस्तों। सैलरी आपको क्लियर हो गई कि सैलरी में तो कोई कमी नहीं है, सैलरी तो बहुत ही अच्छी, जितनी आप चाह रहे होंगे शायद मनचाही सैलरी है हमारी। तो बस के लिए करना एक ही काम है बच्चों, वो है पढ़ाई करनी है, हमें पढ़ाई बहुत ज़्यादा करनी है।
देखिए नेचर क्या है काम का, इसलिए काम का नेचर बता रही हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि हम एग्ज़ाम क्वालिफाई करके जाते हैं, वहाँ पता चलता है कि जिस चीज़ की हमने पढ़ाई की हुई है या जो भी चीज़ हमने सोचा था वो यहाँ पे बिल्कुल यूज़ नहीं हो रहा है। तो यहाँ भी नेचर ऑफ वर्क क्या है, मेनली फाइल के काम आपको करने होंगे। रिव्यू ऑफिसर जो होता है वो जनरली सारी फाइल्स या डॉक्यूमेंट जो होता है उन्हीं को चेक करता है, ठीक है। यहाँ पे दो जगह आपकी हो सकता है मतलब काम लगते हैं, एक तो जुडिशियल में लगता है तो फिर आपका एडमिनिस्ट्रेटिव में होता है। काम मोर और लेस दोनों में एक जैसा ही है, जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेशन में, चाहे जुडिशियल में लगे चाहे फिर आप एडमिनिस्ट्रेशन में लगे, काम आपको दोनों जगह फाइल वगैरह का ही होगा। आपको फाइल की लिस्टिंग करनी होगी, फाइल की पूरी चीज़ें देखनी होंगी, ठीक है, फाइल से रिलेटेड सारा काम आपको करना होगा। नेक्स्ट है आपकी टाइमिंग्स। आपको टाइमिंग्स पता होना चाहिए कि जॉब का टाइमिंग क्या है। यहाँ पे nine thirty to four thirty आपका ऑफिशियल टाइमिंग है। कभी कभी अगर कुछ काम होता है, ओवर बर्डन है, कोई स्पेशल केस चल रहे हैं, कुछ भी है इशू, तो फाइव थर्टी टू सिक्स भी हो सकता है। Otherwise nine thirty to four thirty ही आपका ऑफिस है। वर्क प्रेशर देखिए मॉडरेट है। एडमिनिस्ट्रेशन में आपका, अगर आप एडमिनिस्ट्रेशन में डिपार्टमेंट में रहते हैं तो मॉडरेट थोड़ा है, थोड़ा सा हाई हाई हो जाता है अगर आप जुडिशियल साइड में हैं, ठीक है, वर्क प्रेशर। बाकी ऐसा इतना कुछ भी प्रेशर नहीं है एज सच। आप धीमे धीमे जाएंगे, जब ज्वाइन करेंगे धीमे धीमे आपको पता चल जाएगा कैसे क्या करना है काम, तो आप आसानी से कर लेंगे। स्टार्टिंग में जाने पे किसी भी जगह नई जॉब करने जाएंगे तो थोड़ा सा आपको प्रेशर लगेगा, बट इतना ज़्यादा नहीं है, मोर और लेस सही है वर्क प्रेशर। प्रमोशन की क्या डिटेल है देख लीजिए। रिव्यू ऑफिसर, अगर आप ARO पे सिलेक्टेड होते हैं तो नॉन गजेटेड रहेंगे और दो साल में आप क्लास टू गजेटेड ऑफिसर हो जाएंगे। अगर आप रिव्यू ऑफिसर रहते हैं तो आप सिक्स टू सेवन ईयर्स में उसका प्रमोशन होकर आपका सेक्शन ऑफिसर आप बनेंगे। रिव्यू ऑफिसर के बाद आप सेक्शन ऑफिसर बनेंगे। सेक्शन ऑफिसर के बाद आप छः सात साल बाद आप तीन चार साल में आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार बन जाएंगे, जो कि क्लास वन आपकी जॉब है, ठीक है। तो मतलब समझ लीजिए अगर आप RO बनते हैं तो नौ दस साल में आप क्लास वन पे पहुंच जाएंगे, और अगर आप ARO बनते हैं तो बारह साल में बन जाएंगे आप क्लास वन ऑफिसर। उसके बाद आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार के बाद डेप्यूटी रजिस्ट्रार बनेंगे, जो कि आपका चार से पाँच साल में आप बन जाएंगे, ठीक है। और डेप्यूटी रजिस्ट्रार जो आपका है वो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स की इक्विवेलेंट पोस्ट होती है। फिर आप जॉइंट रजिस्ट्रार बनेंगे, फिर चार पाँच साल आपको लगेंगे वहाँ तक बनने के लिए, और फिर आप फाइनल रजिस्ट्रार बन जाएंगे, जो इक्विवेलेंट होता है डिस्ट्रिक्ट जज के, ठीक है। नेक्स्ट तीन चार साल में वहाँ आप पहुँच जाएंगे। तो प्रमोशन देखा आपने, इसका प्रमोशन कितना ज़्यादा अच्छा है। आप दस साल में सीधे क्लास वन ऑफिसर हो जाएंगे, है ना। रिव्यू ऑफिसर, फिर सेक्शन ऑफिसर, फिर assistant registrar, deputy registrar, joint registrar और then finally registrar. तो ये जन ये इतनी आपकी प्रमोशन डिटेल है जितनी आप जहाँ तक जन मैक्सिमम पहुँच पाते हैं। आगे देखते हैं हम इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सिलेक्शन प्रोसेस का टू स्टेप्स में है। एक आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है एमसीक्यू वाला, दूसरा आपका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट है। तो अभी तक हालांकि ऐसा होता था कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट आपका जो होता था वो अलग होता था, उसका जब बच्चे क्वालिफाई होते थे तब उनका कंप्यूटर टाइपिंग कराया जाता था। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि आपका जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट है वो ऑनलाइन है और उसी ऑनलाइन कंप्यूटर पे आपको फिफ्टीन मिनट्स का गैप दे के फिर आपसे तुरंत टाइपिंग करवा ली जाएगी। तो इसका मतलब इस बार जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपको टाइपिंग भी अच्छे से आनी चाहिए और एग्ज़ाम भी अच्छा अच्छे से आना चाहिए, तैयारी होनी चाहिए आपकी पूरी प्रॉपर।
अब देखिए, अभी तक इसमें क्या होता था, 200 में कट ऑफ आपकी जाती थी, 180 भी चली जाती थी और 160 से ऊपर तो जाती ही जाती थी, डैम श्योर रहती थी। आपका उसके बाद क्या होता था, बाकी मार्क्स आप उधर से खींच लेते थे, अपने टाइपिंग से खींच लेते थे, 40 45 मार्क्स तो आप आ जाते थे मेरिट में। लेकिन इस बार आपको टाइपिंग और ऑब्जेक्टिव दोनों एक साथ अच्छे से तैयार रखना है, क्योंकि सिलेक्शन इस बार एक ही स्टेज का होगा, तो आप कोई गलती गुंजाइश तो रख ही नहीं सकते। दूसरी सबसे बड़ी चीज़, सहायक समीक्षा अधिकारी या समीक्षा अधिकारी बनने का इलाहाबाद हाई कोर्ट से आसान तरीका कहीं भी नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा अगर आप यूपी पीसीएस का समीक्षा अधिकारी देते होंगे तो वहाँ भी डिस्क्रिप्टिव है। बाकी आप जितने भी एग्जाम देते होंगे इस अधिकारी के लेवल के पीसीएस का कोई भी परीक्षा होती होगी, उन सब जगह पे आपको डिस्क्रिप्टिव ज़रूर देना पड़ता होगा। यही आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट का ही ऐसा एग्ज़ाम है कि जहाँ पे आपको अधिकारी बनने बनने का अवसर सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव परीक्षा से मिल जाता है। अगर आपने अपनी ऑब्जेक्टिव परीक्षा अच्छे से तैयार कर ली तो फिर आपको अधिकारी बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो बस आपको करना ही अपना ऑब्जेक्टिव एकदम अच्छे से तैयार रखना है और टाइपिंग भी थोड़ी थोड़ी अपनी करती चलिएगा। टाइपिंग वैसे बहुत ज़्यादा नहीं मांगेगी, पच्चीस मांगी गई है, पच्चीस वर्ड्स पर मिनट, तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत एरर्स की और एक्यूरेसी आप देख लीजिएगा। एक दो बार कभी-कभी आप टाइपिंग भी ज़रूर प्रैक्टिस करके देख लीजिएगा दिन भर में। अभी यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ इसकी JOB PROFILE बताई है कि सैलरी स्ट्रक्चर क्या है, प्रमोशन कितने दिन में होगा और काम क्या रहेगा, टाइमिंग क्या है, बस बेसिक चीज़ें। अगली वीडियो जो हम बनाएंगे उसमें आपको पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन देंगे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेपर कैसा आता है, किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए आपको, जैसे कंप्यूटर्स ज़्यादा आते हैं कि इंग्लिश पे पढ़ाई करनी है आपको, कितने नंबर का इंग्लिश आता है, पूरा एनालिसिस आपको डिटेल देंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और कोई भी आपको क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर उसे लिखिएगा। Thank you.